Hello everyone, welcome to study point. Study point YouTube channel पर आपका स्वागत है। इस वीडियो में हम आज UP triple S C UP P C S pre 2018 के लिए कुछ सामान्य विज्ञान जनरल साइंस के क्वेश्चन को डिस्कस करेंगे। चलिए स्टार्ट करते हैं। पहला क्वेश्चन है, इंसुलिन एक प्रकार का है। चार ऑप्शन दिए गए हैं, हार्मोन्स, एंजाइम, विटामिन और नमक। तो हमारा सही आंसर होगा इंसुलिन एक प्रकार का हार्मोन्स है। और ये क्वेश्चन 2016 में पूछा जा चुका है। इंसुलिन एक प्रकार का हार्मोन है। शरीर में इनका स्रावण अग्नाशय की बीटा कोशिकाओं द्वारा होता है। बैटिंग एवं बेस्ट ने मैक्लियोड की सहायता से इंसुलिन का सक्रिय सत तैयार किया था। इसके लिए बैटिंग एवं मैक्लियोड को वर्ष 1923 में नोबेल पुरस्कार मिला। अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सा स्त्रीलिंग हार्मोन्स है? चार ऑप्शन दिए गए हैं, एस्ट्रोजन, एंड्रोजन, ऑक्सीजन और इंसुलिन। तो सही आंसर होगा एस्ट्रोजन। और ये क्वेश्चन 2016 में पूछा जा चुका है। एस्ट्रोजन ग्राफियन पुटिकाओं की थीला एंट्रना की कोशिकाओं द्वारा स्रावित होता है। इसका स्रावण यौवनावस्था से लेकर रजोनिवृत्ति की आयु तक होता है। प्रमुख एस्ट्रोजन एस्ट्रीडियोल होता है। इसे नारी विकास हार्मोन्स भी कहा जाता है। अगला क्वेश्चन है, एक ग्रंथि जिसमें अंतःस्रावी और बहिःस्रावी दोनों कार्य होते हैं वो है अग्नाशय। और एक क्वेश्चन 2016 में पूछा जा चुका है। अग्नाशय यकृत के बाद शरीर की सबसे बड़ी ग्रंथि है। इसे मिश्रित ग्रंथि भी कहते हैं। इसमें अंतःस्रावी और बहिःस्रावी दोनों कार्य होते हैं। इसकी लगभग 90 परसेंट कोशिकाएँ बहिःस्रावी तथा 10 परसेंट कोशिकाएँ अंतःस्रावी होती हैं। अग्नाशय में लैंगरहैंस की दीपिकाएँ पाई जाती हैं, जिनमें इंसुलिन, ग्लूकेगॉन आदि हार्मोन्स का स्रावण होता है। अगला क्वेश्चन है, सबसे बड़ी अंतःस्रावी ग्रंथि है। चार ऑप्शन दिया गया है, अग्नाशय, अवंटु ग्रंथि, पीयूष ग्रंथि और टेस्टिस। तो सही आंसर होगा सबसे बड़ी अंतःस्रावी ग्रंथि होती है अवंटु ग्रंथि। और एक क्वेश्चन 2016 में पूछा जा चुका है। अवंटी ग्रंथि यानी थायराइड मानव शरीर में पाई जाने वाली सबसे बड़ी अंतःस्रावी ग्रंथि है, जिसमें थायरॉक्सिन नामक हार्मोन्स का स्राव होता है। यह हार्मोन्स वसा, प्रोटीन और कार्बोहाइड्रेट के मेटाबॉलिज्म को बढ़ाता है। हड्डियों, पेशियों, लैंगिक तथा मानसिक वृद्धि को नियंत्रित करता है एवं हृदय गति एवं रक्तचाप को भी नियंत्रित करता है।
अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन मानव शरीर का सबसे छोटी हड्डी है? चार ऑप्शन दिए हैं, वोमर, मेलियस, स्टेपीज और इनकस। सही आंसर होगा स्टेपीज, जो कि कान में पाई जाती है। और ये क्वेश्चन 2016 में पूछा जा चुका है। मानव शरीर में सबसे छोटी हड्डी स्टेपीज होती है या कर्ण गुहा के भीतर पाई जाने वाली तीन छोटी हड्डियों में से एक है। और ये तीन छोटी हड्डियाँ हैं मेलियस, इनकस और स्टेपीज। तो मानव शरीर की सबसे छोटी हड्डी होती है स्टेपीज, जो कि कान में पाई जाती है। अगला क्वेश्चन है, आंसू का पीएच मान क्या होता है? तो ये होता है 7.4। और एक क्वेश्चन 2016 में पूछा जा चुका है। मनुष्य के आंसू का पीएच वैल्यू 6.5 से लेकर के 7.6 होता है, तो इनके बीच का वैल्यू को भी हम आंसर मान सकते हैं 7.4। आंसू का औसत मान सात होता है। अगला क्वेश्चन है, बीसीजी वैक्सीन किस रोग में प्रयुक्त होता है? तो ये प्रयुक्त होता है क्षय रोग के लिए। और ये क्वेश्चन 2016 में पूछा गया है। क्षय रोग या यक्ष्मा या ट्यूबरकुलोसिस टीबी माइकोबैक्टीरियम ट्यूबरकुलोसिस नामक जीवाणु द्वारा संक्रमित बीमारी है। इसकी खोज रॉबर्ट कोच ने की थी। इस बीमारी से बचने के लिए बीसीजी का टीका लगाया जाता है। अगला क्वेश्चन है, रिपीटेड क्वेश्चन है, बीसीजी का टीका किसके विरुद्ध रोग प्रतिरोधक शक्ति प्रदान करता है? अभी पीछे वाले क्वेश्चन में डिस्कस किया, तो ये होगा ट्यूबरकुलोसिस। और ये क्वेश्चन 2016 में पूछा जा चुका है। ट्यूबरकुलोसिस माइकोबैक्टीरियम ट्यूबरकुलोसिस नामक जीवाणु द्वारा होने वाली एक संक्रमित बीमारी है। बीसीजी टीका इसके विरुद्ध रोग प्रतिरोधक शक्ति प्रदान करता है। अगला क्वेश्चन है, किस तत्व की कमी से घेंघा रोग हो जाता है? चार ऑप्शन दिया गया है, नाइट्रोजन, कैल्शियम, आयोडीन और फास्फोरस। तो सही आंसर होगा आयोडीन। और ये क्वेश्चन 2016 में पूछा गया है। आयोडीन तत्व की कमी से घेंघा रोग होता है। इस रोग में थायराइड ग्रंथि बढ़ने और फूलने लगती है तथा गर्दन भी फूलकर मोटी हो जाती है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, मलेरिया रोग से शरीर का कौन सा अंग प्रभावित होता है? चार ऑप्शन दिया गया है, प्लीहा, लीवर, फेफड़े और अस्थियाँ। तो इसका सही आंसर होगा प्लीहा। और ये क्वेश्चन सम्मिलित अवर अधीनस्थ सेवा 2016 में पूछा गया है। मलेरिया एक प्रकार के परजीवी प्लाज्मोडियम से फैलने वाला रोग है, जिसका वाहक मादा एनाफिलीज मच्छर होता है। रोग के प्रभाव से लाल रुधिराणु नष्ट होने लगते हैं। इससे रोग के रक्तक्षीणता हो जाती है तथा प्लीहा बढ़ जाती है। रक्त तनु और शरीर कमज़ोर हो जाता है। अगर उपयुक्त उपचार ना हो तो रोगी की मृत्यु भी हो जाती है। तो क्वेश्चन है, मलेरिया रोग से शरीर का कौन सा अंग प्रभावित होता है?
सही आंसर होगा प्लीहा। नेक्स्ट क्वेश्चन, हेपेटाइटिस बी जो यकृत को प्रभावित करता है वास्तव में एक है, ये है वायरस। चार ऑप्शन दिया है, वायरस, बैक्टीरियम, हेमिल्थिनथ और प्रोटोजोआ। तो सही आंसर होगा हेपेटाइटिस बी एक प्रकार का वायरस है। क्वेश्चन 2016 में पूछा जा चुका है। हेपेटाइटिस बी एक वायरस जनित संक्रामक बीमारी है, इससे यकृत प्रभावित होता है। हेपेटाइटिस बी वायरस को हेपेडनाविरिडी परिवार के अंतर्गत रखा गया है। इसमें डीएनए के दोहरे सूत्र पाए जाते हैं। अगला क्वेश्चन है, निमोनिया रोग शरीर के किस अंग को प्रभावित करता है? चार ऑप्शन दिए गए हैं, फेफड़े, क्लोम, यकृत और अंत, सॉरी आंत। तो सही आंसर होगा फेफड़े। निमोनिया रोग फेफड़े के वायु कोश संक्रमित हो जाते हैं। स्ट्रेप्टोकोकस न्यूमोनी और हीमोफिलस इन्फ्लुएंजी जैसे जीवाणु मानव में न्यूमोनिया रोग के लिए उत्तरदायी हैं। इस संक्रमण के फलस्वरूप वायु कोष्ठों में तरल भर जाता है, जिसके कारण सांस लेने में गंभीर समस्याएं पैदा हो जाती हैं। ज्वर, ठिठुरन, खांसी और सिर दर्द आदि निमोनिया के लक्षण हैं। तो निमोनिया रोग किसे प्रभावित करता है? यकृत गलत होगा, क्लोम भी गलत होगा, आंत भी गलत होगी, सही होगा फेफड़े। और एक क्वेश्चन ग्राम पंचायत अधिकारी 2016 में पूछा गया है। अगला क्वेश्चन है, सेरेब्रल पाल्सी एक मस्तिष्क संबंधी विकार है जो सामान्यतः पाया जाता है। चार ऑप्शन दिए गए हैं, वृद्धों में, ड्रग नशेड़ियों में, छोटे बच्चों में और केवल महिलाओं में। तो इसका आंसर होगा छोटे बच्चों में। सेरेब्रल पाल्सी ये छोटे बच्चों में होता है और ये क्वेश्चन 2016 में पूछा जा चुका है। सेरेब्रल पाल्सी एक मस्तिष्क संबंधी विकार है, बीमारी है जो सामान्यतः छोटे बच्चों में पाया जाता है। प्राथमिक रूप से यह शरीर संचलन एवं मांसपेशियों में समन्वय को प्रभावित करता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, विडाल परीक्षण, विडाल टेस्ट किसके लिए किया जाता है? चार ऑप्शन है, हैजा, मलेरिया, टाइफाइड और पीत ज्वर। तो सही आंसर होगा विडाल परीक्षण किया जाता है टाइफाइड के लिए। और ये क्वेश्चन 2016 में पूछा जा चुका है। विडाल परीक्षण टाइफाइड रोग का पता लगाने हेतु किया जाता है। इसका नाम फ्रांस के जीवाणुविद जॉर्ज फर्नेड एसिडोर विडाल के नाम पर रखा गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, अल्जाइमर रोग किससे संबंधित है? चार ऑप्शन है, गुर्दे, आँख, मस्तिष्क, इनमें से कोई नहीं। तो सही आंसर होगा मस्तिष्क। और ये 2016 की परीक्षा में पूछा गया है। अल्जाइमर रोग मनोभ्रंश रोग का ही एक विशेष प्रकार है। इस रोग से ग्रस्त व्यक्ति के मस्तिष्क के स्नायुओं के क्षरण से स्मृति एवं अन्य महत्वपूर्ण मानसिक कार्यों की क्षमता नष्ट हो जाती है।
इसका कोई इलाज नहीं है, पर कुछ दवाओं और प्रबंधन रणनीतियों से लक्षण में स्थायी सुधार हो जा, हो सकता है। यह रोग मस्तिष्क को प्रभावित करता है। तो हमारा सही ऑप्शन आंसर होगा ऑप्शन सी। अल्जाइमर रोग किससे संबंधित है? ये है मस्तिष्क से। अगला क्वेश्चन है, जिस, जिसमें एक व्यक्ति किसी विशेष रंग की पहचान करने में विफल रहता है, उस रोग को क्या कहा जाता है? तो ये कहलाता है वर्णांधता। और ये क्वेश्चन 2016 में पूछा गया है। जिसमें एक व्यक्ति किसी विशेष रंग की पहचान करने में विफल रहता है, उस रोग को बोलते हैं वर्णांधता। अगला क्वेश्चन है, रक्त कैंसर को कहा जाता है, क्या कहा जाता है? इसको कहा जाता है ल्यूकोमीनिया। और ये क्वेश्चन 2016 में पूछा गया है। ल्यूकेमिया एक प्रकार का कैंसर है जो कि रक्त और अस्थि मज्जा, बोन मैरो, जहां रक्त कोशिकाओं का निर्माण होता है, उन्हें प्रभावित करता है। इसे साधारणतः रक्त कैंसर के नाम से भी संबोधित किया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, निम्न में से कौन सा बैक्टीरिया जनित रोग नहीं है? चार ऑप्शन दिया गया है, आंत ज्वर, प्लेग, डिफ्थेरिया और दमा। तो नहीं पूछा गया, ये ध्यान रखना है। तो हमारा आंसर होगा बैक्टीरिया से दमा रोग नहीं होता है। ये क्वेश्चन 2016 में पूछा जा चुका है। टाइफाइड सल्मोनेला टाइफी नामक जीवाणु, प्लेग पास्चुरेला पेस्टिस या यर्सिनिया पेस्टिस नामक जीवाणु एवं डिप्थीरिया या रोहिणी कोराइन बैक्टीरियम डिप्थीरिया नामक जीवाणु के संक्रमण के कारण होता है। दमा या अस्थमा श्वसन तंत्र की बीमारी है जिसके कारण सांस लेना मुश्किल हो जाता है। दमा एलर्जी, मौसम के प्रभाव एवं आनुवंशिक कारणों से होता है। अगला क्वेश्चन है, निम्न में से कौन से मधुमेह के लक्षण नहीं है? तो सांस की कमी ये मधुमेह का लक्षण नहीं होगा, और बाकी बहुत प्यास लगना, थकान महसूस करना, वजन घटना ये मधुमेह के लक्षण हैं। और ये क्वेश्चन 2016 की परीक्षा में पूछा जा चुका है। मधुमेह या शुगर एक गंभीर बीमारी है जो कि मनुष्य के शरीर में अग्नाशय नामक अंतःस्रावी ग्रंथि द्वारा इंसुलिन नामक स्राव के असंतुलन के कारण होता है। इनके निम्न लक्षण हैं। पहला है थकान महसूस होना, बहुत प्यास लगना, वजन कम होना, भूख अधिक लगना, मूत्र बार बार एवं अधिक मात्रा में होना, शरीर में फोड़े फुंसियाँ बार बार निकलना और शरीर में घाव या फोड़ा होने पर घाव जल्दी ना भरना आदि। अगला क्वेश्चन है, गेहूं में प्रोटीन का प्रतिशत कितना होता है? चार ऑप्शन दिया गया है, पैंतालीस प्रतिशत, पच्चीस प्रतिशत, बारह प्रतिशत या तीस प्रतिशत। तुम्हारा गेहूं में प्रोटीन का होता है प्रतिशत बारह और ये क्वेश्चन 2015 में पूछा जा चुका है। गेहूं में लगभग लगभग बारह प्रतिशत प्रोटीन पाया जाता है। अगला क्वेश्चन है, दालें किसका अच्छा स्रोत होती हैं? चार ऑप्शन दिया गया है, कार्बोहाइड्रेट का, वसाओं का, प्रोटीन का और विटामिन का।
तो दालों में पाया जाता है सबसे ज़्यादा प्रोटीन। और ये प्रश्न 2015 में पूछा जा चुका है। दालें मुख्य रूप से प्रोटीनों का अच्छा स्रोत होती हैं। सबसे सुपाच्य प्रोटीन मूंग की दाल में पाया जाता है, अतः इसका प्रयोग रोगियों को भोजन के रूप में देने हेतु किया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन इज़, हमारे रुधिर में ऑक्सीजन का परिवहन एक प्रोटीन द्वारा होता है जिसका नाम है, ये है हीमोग्लोबिन। हमारे रुधिर में ऑक्सीजन का परिवहन हीमोग्लोबिन द्वारा होता है और ये क्वेश्चन 2015 की परीक्षा में पूछा जा चुका है। हीमोग्लोबिन एक प्रकार का प्रोटीन होता है जिसमें आयरन उपस्थित रहता है। यह ऑक्सीजन के शरीर के एक हिस्से से दूसरे हिस्से में पहुंचाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, पेनिसिलिन की खोज किसने की? चार ऑप्शन दिया गया है, Edward Jenner, Alexander Fleming, Louis Pasteur और इयान फ्लेमिंग। ये इस वीडियो का लास्ट क्वेश्चन है। तो पेनिसिलिन की खोज की है अलेक्जेंडर फ्लेमिंग ने और ये क्वेश्चन पीसीएस की परीक्षा में भी कई बार पूछा जा चुका है और ये यूपी ट्रिपल एस सी ने 2016 में पूछा था। पेनिसिलिन एक प्रकार का प्रतिजैविकी एंटीबायोटिक होता है। इसकी खोज वर्ष उन्नीस सौ उनतीस में अलेक्जेंडर फ्लेमिंग ने की थी। Thank you so much for watching. Thank you.